पहले कॉलर है अमित यूपी से हमारे साथ स्वागत है अमिज्जी आपका कि जी बताई ए सवाल कीजिए तेज अवाज में बात कीजिए अग्टने में दर्द है उम्र क्या है आपकी जिए अग्टने के दर्द और जोडों का दर्द या कमर या डिस्क का दर्द या हाथ का दर्द मौंडे का दर्द और एक बहुत मशूल राव मैटेरियल जो मैं शायद अपने हर प्रोग्राम में एक से ज्यादा बार बताता हूं कि आप वो इस्तेमाल करें वो रोव मैटेरियल का नाम भी तकरीबन ज्यादा तर रोग जानते हैं जो नहीं जानते हैं उनके लिए बार रहा मुझे बताना पड़ता है कि एक रोव मैटेरियल आता है जो गौन स यानि काला गौन के नाम से मिलता है और इंतहाई कड़वा होता है और लेकिन जितना कड़वा है इतना ही फाइदे बंदे हैं और सबसे ज्यादा इस्तमाल होने वाला गौन है ये मिलता मुश्किल से है और नकली भी मिल जाता है कभी तो असली लें और रोव मैटेरियल ले لوگ کہتے ہیں کہ پسا پسا ہیا دے تو مت لیجئے. تو اپنی ممی کو آپ سو دو سو گرام خریب لیں گے. اور آدھا گرام صبح آدھا گرام شام کھانے کے بعد ہی دینا ہے. پانی سے یا بغیر چربی کے دوس سے یا آپ رئیس ہیں تو جوسے بھی دے سکتے تو اس کو نا ہم سو دو سو گرام ختم کرتے کرتے अपने मरीज का ठीक होना मुम्किन होता है इसी के साथ नेक्स्ट फॉलर है सुश्मा दिल्ली से हमारे साथ स्वागत है सुश्मा जी आपका मैं अपनी मम्मी के बारे में अपनी जाती हुद के अपनी मिल्ख पूछादी आपके तैसे लिए आपके अपनी जाती है वाँ बहुत अच्छाए है और उनको गुतनों में डर्द नहीं है और उनको शचल नियुवाद रहर आपके और उनको थायद भी और फिर अभी ज़ थोड़े थायज और नियुद काफी प्रॉब्लम थी अब हो इत्मा हो गया कि उसल नहीं पासी बहुत अच्छा लगा मुझे कि आप अप अपनी इतनी बुदर्ग मम्मी का ख्याल कर रहे हैं सब बच्चे ऐसे नहीं होते कि अपने खुदर्गों का इतना ख्याल करें तो आपके लिए बहुत खुश्खबरी है उपर वाला आपका बड़ा मदद करेगा इनकी दौाएं आप लेंगी और इतना जरूर हो जाएगा कि वो आसानी से चल फिर सकें देखिए मैं आपको दोन भी मैं बताने लगा वरना मैं कभी बिल्कुल भी दवा नहीं बताता हूँ तो रो मैटेरियल तो यह है कि अभी मैं बता रहा था अगर आप देख रहे ही थी गौन सिया लेने और सिर्फ सो दो सो गिराम खरी दें असली लेना जरूरी है अगर कोई दिक्कत आए तो आप कर सकते हैं हलाकि इसकी डिबांड बहुत है मिलता बड़ी मिश्किल से आधा आधा गिराम अपनी मम्मी को दीजे ऑपरेशन तो कराना नहीं और उनको इतना फायदा जरूर मुम्किन है कि वह आसानी से अपना सब काम कर सकें और अगर यह आप नहीं हासिल कर सकते तो कैपस जल्दी भी फायदा हो जाए तो चार-पांच महीने उनको इलाज जलू करें ताकि अब उनकी जिन्दगी आचानी से गुजर सके हमारे साथ सरोज है कानपूर से स्वागत है आपका हालो हां जी बताईए सवाल कीजी जी मैं आपसे बात कर रहा हूं आदाब हमारे राय साय है क्वारे से दाथ होता है और फट सब्सक्राइब है हुआ तो यह जो जो नो में दाथ वड़ा हूआ है और घारे से बढ़ा है ठीक है अम आपका दाख एक रहे हैं और गोंतिया मंग वा दिया आपके कम थी ते अपके बोला था शुरू किया अपने अब शुरू नहीं कि मुझा है ठीक है ठीक है जो देख कोशिश करते हैं तो उनको चीज मिली जाती है इसको पॉर्डर बना लैं और दो चुटकी जितना चुटकी में आता न ऐसी दो चुटकी सुबह दो चुटकी शाम खाने के बाद लेना है गरीब हैं तो पानी से बगेर अब चर्वी के दूर से या फिर रईस हैं तो जूस इसा आपको या कभी दूर कभी पानी कभी जूस ऐसे भी ले सकते हैं ये खتم होते होते आपका ठीक होना मम्मुन कॉलिस्टॉल बढ़डा है तो उसके लिए आप लेसन अद्रक इतनी सारी डाला करिए अपने खाने में सालन में जो घर में बने इसे सब का स्वास्ते और पेट अच्छा रहेगा और चर्बी किसी की नहीं बढ़ेगी और गरम पानी पिया करें पांच बार और अब जब करके बताईए कि आपको एक फार्दा हुआ के नहीं और थायराड के लिए एक नस्खा बना सकते हैं आप व घर में बना सकते गॉन मॉरिंगा सो ग्राम और धनिया तीन सो गिराम आवला सो गिराम और मेथी सो गिराम इन सब को राव मैटेरियल ले पाउडर बनाएं एक चमश सुबा एक चमश शाम आप खाएं तीन गिराम या चार गिराम करीब और वो गोली भी खाएं जो डॉक्टर ने आपको थाराइट की दी है और आप हर करता जाएगा हर महिने की और पुरानी महिने की आप रिपोर्ट को खुछ चेक करें कि कितना फर्क पड़ रहा है और आप को बहुत अच्छा लाएगा कि नंमसकार स्वागत है आपका हालो हालो जी नाम बताइए कहां से बात कर रही है मैं पुष्पार बोली हूं पहर से पंजाब से ठीक है तो मैं कैंसर से वाइबर हूं ठीक है है आपकी एक 65 है मेरी सिक्स्टी के एक से ठीक में हो चुकी है तो अब मेरी 65 के आतपस है तो मेरी दोंगनों बादमा कोई लेकिन शेलिंग है उसके बाद से ठीक है अब बड़ी लखी है कि उपर वाले ने आपको इससे भी निजात दिलाए जो सबसे ज़्यादा खतरनाक बी अपना ख्यार लखा करिए इसी तरह और जो सेलिंग है उसके लिए आप देखिए पचास गिराम हल्दी और सो गिराम आपको लेना है आप लिख लिए पचास गिराम हल्दी सो गिराम आपको लेना अस्वा गंधा जो अजगन नागोरी भी कहते हैं अस्वा गंधा एक मैश गिराम हल्दी, सो गिराम अस्वगंदा.或者 दोसो गिराम अल्शी, और सो गिराम गौन पौरिंगा. गौन मौरिंगा मौश्ब मौरिंगा मुश्किल से मिलेगा तो कोई बात नहीं. रकि اصلी ही लेना. कोई प।र्षानी हो तो हम से भी तलब कर सकते हैं. इन सब को आप बनाएं और दो दो गिराम, तकरीबन दो कैपसूल की बराबर, सुबा शाम लिया करें. तो देखिए, हल्री बहुत कीमती चीज़ है, जिसे हम आम तोर पर यूज़ करते हैं. लेकिन इसकी एक क्वांटिटी अगर इस्तिमाल की जाए, तो इसमें करक्यूमीन नाम का एक पदार्थ, एक रसाइन होता है, जो कैंसर से रुक्ताम करता है. और अलसी भी एक ऐसी शेय है, जो आपको इसकीन की सूजन और किड्नी के फेल को ठीक करती है. इसके हर चीज़ के अपने अलग फायदे हैं. ये निसका बनाके आप रखें और रोज खाएं और खत्म होने तक आपके परिशाने टीक होना मुम्किन है. नेक्स्ट कॉलर है हरियाना से ईशपाल सिंग हमारे साथ, स्वागत है आपका. नमस्कार जी मैडम जी. जी नमस्कार. जी आदावर साब, बताइए क्या सेवा है. आदावर साब, मैंने पिज़ रहता है, गोपने लखती हो, पेश शाथ नहीं होता है. जी निजात मिल गए, लेकिन संधे दुखते हैं, मोटर साइचल चलाते दाएं संधे में दर्द होता है, बार बार जी. और तीसरा मेरा एक मेरी मिसमेस के लिए है, जी. उनकी रीड की हड़ी दभी हुए है, अभी पिर कराया था महीना पहले, और डॉक्टर कहते हैं भी ये तो आउस्ट्रेशन होगा ये खुश होगा, और कमर में और टांग में दर्द निकलता है, इसके लिए सर्फ कोशन है, मैं तीन कोशन सा महरबानी होगा, अब थोड़ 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 बता रहा है. तो देखिए, मैं बताना शुरू करता हूं और आप लिखना शुरू करें, देखिए, आपके कंधे का दर्द और कहीं का भी दर्द, और आपकी मिसिज के कमर की कमर का दर्द और टांगों का दर्द, या कहीं भी दर्द हो, ये निसका एक है, आप दोनों लोग खाना, और ये दुनिया की बहतरी इंट्राव मेटेरियल मैं आपको बता रहा हूँ और वो यह है के गौन सियाह जानी काला गौन काला गौन ऐसे सो दो सो ग्राम खरीद ले और दोनों लोग आधा आधा ग्राम सुबा शाम खाने के बाद पानी से बगर चर्बी के दूस से या रईस हैं तो जूस से भी सकते हैं. या कभी दूद कभी पानी कभी जूस से भी ले सकते हैं. यहापकी मर्जी है. लेकिन आप दोनों को छे से आठ दिन मुझे से कुछ मत कहना. चुब यह ओरिजनल रॉमैटेरिल है जो बहुत अच्छा काम करता है. लेकिं छे दिन या आठ दिन दस दिन बाद काम तक आप दोनों की को फाइदा मुम्किन है आपके मिसिस के लिए एक हिदायत है कि वेस्टन ट्वालेट ऐसा कुर्सी वाला जो होता है वो घर में होना चाहिए उसी पर अपने फारिग हो लैटिन बात्रूम के लिए ये जरूरी है और बहुत महनत मत कराईए इलाज के दौरा फिर बाद में सब कुछ कर सकते हैं अब ये दो सवालों के आपका जवाब हो गया एक सवा एक सवाल का जवाब आपके पेट और मुग के जायके का ये भी बड़ा एहम मसला है और इसको भी आप लिख लें देखिए धनिया दो सो गिराम सौफ दो सो गिराम और और आमला द मिलाईएس सौठ सो गिराम और इस में एक चीज़ ओर गिलाईए जो कहते हैं कलोंजी ये आस जबान कहते हैं, जाकर सब समझ जाएं लेकिन इसका असली नाम है ऐस्टेक कलोजी का रसायन रहे है जो बहुत सारी हमें बहुत सारी कलोजी से, अगर हमें दस बीस ग्राम ही दवा होती है, इसमें तो वो दवा निकाल लेते हैं, ये जारा ले लीजे, सो ग्राम, और इन सब को पाउ शुरू करें और इसका असर यह होता है कि जिस दिन से आप शुरू करते हैं पानी के साथ इस्तमाल करें उसी दिन से फाइदा शुरू हो जाता है और आपका मूँ का जायका भी बदलने लगता है और गैस, एसिडिटी, कव्ज, इंफेक्शन, पेट का इंफेक्शन, किड्नी इंफेक्शन, लिवर इंफेक्शन, और हजम, मैदे की सूजन, आतों की सूजन, किड्नी की सूजन, इस सब ऐसे चले जाती जैसे थी ही नहीं, आप इस पर भरोसा करें और उपर वाले से मदद मागें, आपका तीनों सवालों के जवाब हो गए, आप नुस्का बनाएं सवागत हैं आपका नमस्कार, जी नमस्कार, सवाल कीजिए अपना, इस वागता है, कितना बता यह इच अच्छा एज भी बता दीजे, यह 55 फिफ्टी फाइव कितनी फिफ्टी फाइव फिफ्टी फाइव जो देखिए ये तीन रोग हैं आपको और एक दवा और ये बहुत सारे वर्दों में काम करती है एक तो आपका शूगर को लेबिल पर रखेगी और आपका क्रेटिनाइन को जरूरत के मताबिक वन पाइंट प होनी चाहिए इससे ज्यादा जो है वो रोग है तो आपको लेना है सिर्का जैतून का बनेगर होता है जैतून का जैतून इंडिया में पैदा नहीं होता तो वहां से लाया जाता है खाड़ी के मुलकों से और पर उसका एक प्रोसेस के तेह सिर्का बनाया जाता ये दुनिय रात को सोते वक्त लिया करें, पानी में मिलाके, छोटे चाय के चम्मज, तो आपकी ये दोनों समस्या है, टीक होना मुम्किन है.